संत लूकास का सुसमाचार अध्याय 1 पद संख्या 56 से हम पढ़ते हैं। लगभग 3 महीने एलिजाबेथ के साथ रहकर मरियम अपने घर लौट गई। एलिजाबेथ के प्रसव का समय पूरा हो गया और उसने एक पुत्र को जन्म दिया। उसके पड़ोसियों और संबंधियों ने सुना कि प्रभु ने उस पर इतनी बड़ी दया की है और उन्होंने उसके साथ आनंद मनाया। 8वें दिन वे बच्चे का खतना करने आए। वे उसका नाम उसके पिता के नाम पर जकरियास रखना चाहते थे, परंतु उसकी माँ ने कहा, जी नहीं, इसका नाम योहन रखा जाएगा। उन्होंने उससे कहा, तुम्हारे कुटुंब में यह नाम तो किसी का भी नहीं है। तब उन्होंने उसके पिता से इशारे से पूछा कि वह उसका नाम क्या रखना चाहता है। उसने पाटी मंगा कर लिखा, इसका नाम योहन है। सब अचंभे में पड़ गए। उसी क्षण जकरियास के मुख और जीभ के बंधन खुल गए और वह ईश्वर की स्तुति करते हुए बोलने लगा। सभी पड़ोसी विस्मित हो गए और यहूदिया के पहाड़ी प्रदेश में ये सब बातें चारों ओर फैल गई। सभी सुनने वालों ने उन पर मन ही मन विचार कर रहा, पता नहीं ये बालक क्या होगा। वास्तव में बालक पर प्रभु का अनुग्रह बना रहा। उसका पिता पवित्र आत्मा से परिपूर्ण हो गया और उसने प्रभु की भविष्यवाणी की। Praise the Lord. सबको जय यीशु। एक बार फिर हम आपको ये महान एक गिरजा के पास लेके आए हैं, जहाँ पर जकरिया का समर हाउस कहा जाता है, जहाँ पर संत योहन बपतिस्ता का जन्म हुआ है। और ये जो जकरिया का घर जहाँ पर पुराने सदियों में चर्च बनाया गया है, उसका जो ऊपर अभी नया घर, नया जो चर्च बनाया हुआ है, तो आपको सभी देखने को मिलता है। तो तीसरे और चौथे सदियों में जो बाइजेंटाइन मॉडल में जो चर्च बनाया है, उसको ऊपर अभी नया घर बनाया हुआ है। जो आपने पहले देखा है चर्च ऑफ विजिटेशन, वो विंटर हाउस यानी सर्दी में जो जकरियास जो महापुरोहित रहा उनका घर कहलाया जाता है। अभी जो है ये समर हाउस माना जाता है। तो आइए हम अंदर जाके इसका दर्शन करें और प्रार्थना में भाग लें। सबको जय यीशु।
आइए प्यारे भाई और बहनों, बाइबल के सबसे सुंदर घटनाओं में से एक है, अभी हमने पढ़कर सुना है, और हम वही है जहाँ पर यह सब घटित हुआ। कलीसिया में सिर्फ प्रभु यीशु मसीह का और संत योहन बपतिस्ता का जन्मदिन मनाते हैं, यानी जन्मोत्सव मनाते हैं, या nativity of our Lord and nativity of John the Baptist. यानी वो गिरजाघर के अंदर हम प्रवेश कर रहे हैं जहाँ पर संत योहन का जन्म हुआ है। और ज़्यादातर चर्चेस जो holy land में है दो मंजिल का होता है। जो पहले जब हम प्रवेश करेगा वहाँ पर चर्च और वेदी है और जहाँ पर मिसा बलिदान होते हैं। उसके बाद इसके नीचे हम लोग जाके देखते हैं जहाँ पर वो असली जगह जो है। बिल्कुल उसी तरह ये खूबसूरत गिरजाघर है जहाँ पर आप माता मरियम का और लेफ्ट साइड में जकरियास का और राइट साइड में एलिजाबेथ का प्रतिमाओं को देखते हैं। ये काफ़ी खूबसूरत और बहुत अद्भुत चमत्कारिक एक जगह है। सभी प्रार्थना में बने रहिएगा क्योंकि ये जगह बहुतों का जीवन बदल डालेगा। ये बाइजेंटाइन तरीके से जो बनाया हुआ पुराने चर्च के हिस्सा हमें देखने को मिलता है और उसके ऊपर ये अभी का नया चर्च अभी निर्मित हुआ है। और संत योहन बपतिस्ता का जन्म स्थान की ओर हम आगे बढ़ेंगे, जहाँ पर कहा जाता है कि योहन बपतिस्ता का जन्म हुआ है। तो आइए प्यारे भाई और बहनों, ये जो जगह जो है अनेक दंपतियों को, खास करके निसंतान दंपतियों के लिए हम विशेष रूप से प्रार्थना करें कि वे माता पिता बनने की जो इच्छा रख के प्रार्थना करें इस वक्त उनके जीवन में प्रभु बहुत सारी कृपाओं से भर दे, एक संतान के वरदान प्रदान करें। इसलिए इस वक्त हमारे साथ मिलकर प्रार्थना करें, एलिजाबेथ और जकरियास के जैसे विश्वास करें और प्रभु को महिमा देने के लिए आपको कृपा मिलेगी। ये जो पुण्य स्थल है आप दिख रहे हैं, आपके सामने है, ये जो जगह है योहन बपतिस्ता का जन्म का जो ग्रोटो है, जो एग्जैक्ट प्लेस बताया जा रहा है, the nativity of John the Baptist.
बिल्कुल इस वक्त हम प्रार्थना करें, खास करके अभी इस वक्त जो लोग घुटना टेक रहे हैं बिल्कुल उस जगह के सामने है। अब इस वक्त हम प्रार्थना में बने रहिए। ये जो जगह आप देख रहे हैं बिल्कुल एग्जैक्ट प्लेस है जहाँ पर ये ग्रोटो बनाया हुआ है। ये छोटा सा प्लेस है और बताते हैं कि यहाँ पर जो जोहन बपतिस्ता यीशु का अगुवाई करते हुए प्रभु के आगे आगे चले, एलिया नबी के जैसे, उनका जन्म स्थान है। एक पल सब लोग प्रार्थना करें कि जो भी इस वक्त हमारे साथ प्रार्थना करे उनका जीवन में प्रभु इतनी महान कृपा करे जैसे एलिजाबेथ के जीवन में किया है। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. सीधे सामने हमें जैतून पहाड़ दिखाई दे रहा है जहाँ से प्रभु यीशु स्वर्ग में उद्ग्रहित किया गए हैं। तो वहाँ से बिल्कुल खड़े होने से पूरा Jerusalem को हमें देखने को मिलता है। और हमारे दाएं तरफ Jerusalem का ओल्ड सिटी है जहाँ पर कालवरी है, मोरिया पहाड़ है। अभी हम जैतून पहाड़ की ओर प्रस्थान हो रहा है जहाँ पर से प्रभु यीशु स्वर्ग की ओर उठाए गए हैं। उस जगह पर प्रभु का पद चिन्ह है बताए जाते हैं। और mount of olives यानी जैतून के पहाड़ हमें देखने को मिल रहा है। हमारे लिए विश्वास के रहस्यों में एक है, यीशु स्वर्ग में उठाए गए। तो ये प्यारे भाई और बहनों, हम इस रास्ते से जब गुजरेगा हमें स्वर्ग में उठाए जाने के लिए कोशिश करना चाहिए। एक ऐसा जीवन हो जो इस धरती से जुड़ा हुआ नहीं है, बल्कि स्वर्गोन्मुख होना है, स्वर्ग की तरफ उठाए हुआ एक जीवन बताना है।
Praise the Lord. हम लोग हमारे इस तीर्थ यात्रा में Mount of Olives, Chapel of the Ascension, यानी स्वर्ग आरोहण का, प्रभु यीशु का पुनरुत्थान के बाद 40 दिन जब हुआ, प्रभु स्वर्ग में उद्ग्रहित हुए, वही जगह पर अब हम पहुँचे हैं। अभी जो ये जगह है ये हमारे किसी चर्च के साथ नहीं है, हमारे मुसलमान भाई बहनों के अधीनता में है इस जगह भी। और ये जो आप दिख रहे हैं, जो छोटा सा जगह जो बना रखा है, वो उसके भीतर में हम देखते हैं, कहा जाता है यीशु का पद चिन्ह यहाँ पर मुद्रित किया गया है पत्थरों पर, इसलिए लोग आकर उसका चुंबन करते हैं, नमन करते हैं, बताया जाता है। यहाँ से प्रभु स्वर्ग में उद्ग्रहित किए गए हैं। ये जगह पर हम विनती करें इस वक्त हमारे परिवार के अन्य सदस्यों को भी, जो खास करके नशे शराब से पीड़ित हैं, अनेक बुरी आत्माओं के बंधनों से हैं, वे सबके सब इस सांसारिक जीवन के बंधनों से छुटकारा पाएं और प्रभु यीशु के ये महान स्वर्ग में चढ़े जाने का महान भेद के अनुसार उनका जीवन में इन सारे बंधनों से छुटकारा मिले। आइए हम अपने प्रियजनों को जो किसी भी प्रकार के मानसिक और इस प्रकार का बुरी आत्माओं से पीड़ित हो या दुष्ट शक्तियों से पीड़ित हो और बुरी आदतों से पीड़ित हो, उनके छुटकारा के लिए इस वक्त प्रार्थना करें कि यीशु मसीह जो मृत्यु को और संसार को पर विजय पाकर स्वर्ग में आरोहित कर लिए गए, इसी वक्त हम प्रभु के उस स्वर्गारोहण का महिमा को इस हमारे परिवार के सभी सदस्यों के लिए प्राप्त करें, प्रार्थना करें। इसी जगह पर हम प्रभु के आशीष को, कृपा को अनुभव करते हुए आगे हम बढ़ते हैं। और जो प्रभु ने ये हमारे पिता की प्रार्थना सिखाया, उस चर्च के तरफ हम प्रस्थान हो जाएं। इस जगह जो है जहाँ पर प्रभु ने अपने प्रार्थना सिखाया है, यह हमारे पिता की प्रार्थना, जहाँ पर मंदिर में जाने के पश्चात प्रभु यीशु कई बार इस जगह पर आया करते थे अपने शिष्यों के साथ। हमारे सामने Jerusalem शहर है, सारा जो कलवरी पहाड़ है, मौर्य पहाड़ है, तो हम सामने दिख रहा है पूरा ओल्ड सिटी है, जो गोल्डन डोम है, पहले जो Jerusalem मंदिर का अभी जो मॉस्क है, अलास्का मॉस्क कहा जाता है, उसके एकदम पीछे दिख रहा है कालवरी चर्च जो थोड़ा ब्लैक डोम है। इस साइड लेफ्ट साइड में डॉर्मिशन अभी है, जहाँ पर माँ मरियम का स्वर्गारोहण हुआ है। पूरा सामने दिख रहे हैं Jerusalem टेम्पल है। अभी हम आए हैं गेत्सेमनी बाग, जिसके बारे हम चारों सुसमाचार में इसका जिक्र किया गया है। अंतिम बयालू के बाद, आखिरी भोजन करने के बाद वे लोग सब इस बाग में आए यीशु के साथ। यीशु व्याकुल हो उठने लगे और प्रार्थना करने लगे शिष्यों से थोड़ा हटकर। ये वही जगह है।